नमस्कार दोस्तों, ReEducation academy में आप सभी लोगों का स्वागत है। आप सभी लोगों को यह जानकारी है ही कि लोक सेवा आयोग के द्वारा प्रस्तुत किए गए जो प्रस्ताव को कैबिनेट से अप्रूवल के बाद मुख्य परीक्षा से वैकल्पिक विषय को समाप्त कर दिया है। ये वास्तव में परीक्षा प्रणाली के लिए और सभी कैंडिडेट के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए तो हम सभी के लिए यह एक खुशी का विषय है। हालांकि खुशी का विषय इस तरीके का नहीं है कि अब इस तरीके का सुधार हो गया कि अब सभी का चयन स्वतः हो जाएगा, ऐसा नहीं है। आप सभी लोगों को, हम सभी लोगों को अपने बेहतर रणनीति के माध्यम से तैयारी करनी होगी और अपनी समझदारी, अपनी योग्यता, अपनी तैयारी को उत्तर पुस्तिका के माध्यम से दिखाना होगा। हाँ, लेकिन इतना ज़रूर कहा जा सकता है कि जब कोई चेंज होता है और किसी संस्था के माध्यम से उस पर एक लंबे समय से कार्य हो रहा होता है और प्रस्ताव के माध्यम से उसमें परिवर्तन किया जाता है, तो हर परिवर्तन एक नई संभावना लेकर के आती है। और इस बार का ये जो वैकल्पिक विषय हटाने और सामान्य रूप से सभी के लिए एक पाठ्यक्रम को लागू करने से संबंधित जो परिवर्तन लाया गया है, वो निश्चित तौर पर एक आशा और एक संभावना है लोगों के लिए, क्योंकि यह एक सुधार के रूप में इसे माना जा रहा है। क्योंकि एक लंबे समय से इस बात की मांग चल रही थी और पृष्ठभूमि में इस तरीके के परिवर्तन और बदलाव के संकेत मिल रहे थे, उस पर चर्चा चल रही थी, प्रस्ताव पर काम चल रहे थे और इसी के कारण से इस बार का नोटिफिकेशन वो थोड़ा सा लेट होकर के आ रहा है। हालांकि अब इसके बाद जो है नोटिफिकेशन एक सप्ताह के अंतर्गत आ जाएगा और आप लोगों के लिए समय जो है प्रारंभिक परीक्षा के लिए बहुत ही कम मिलने वाली है। इसीलिए इसके पूर्व के लेक्चर में हम लोगों ने जब चर्चा किया था तो ये बताया था कि दो से तीन सप्ताह में नोटिफिकेशन आ जाएंगे और परिवर्तन की जो बात है वो भी क्लियर हो जाएगा। तो ऐसी स्थिति में अब आप लोगों के लिए इन सभी बदलावों पर चर्चा करने से बेहतर है कि एक बेहतर रणनीति के साथ जो है अपनी तैयारी करें, ताकि प्रारंभिक परीक्षा के लिए जो समय कम मिल रहा है उसी तरीके से मेंस के लिए भी बहुत कम समय मिलेगा। और पहले से अगर तैयारी किसी की नहीं रहेगी या तैयारी की गति नहीं रहेगी तो निश्चित तौर पर उसके कुछ सेक्शन जो है कि तैयारी कम रह जाएगी और बहुत ही दावेदारी के साथ, मजबूती के साथ अपनी परीक्षा में वह उपस्थिति दर्ज नहीं करा पाएगा। तो कुल मिलाकर के जो ये परिवर्तन किया गया है, ये परिवर्तन एक संभावना है, एक सुधार है। और यूपीपीएससी जो है हमेशा से यूपीएससी को फॉलो करती रही है, चाहे वो प्रारंभिक परीक्षा हो, सीसैट हो, माइनस मार्किंग, सारी चीज़ें रही हैं। किंतु यहाँ पर जो परिवर्तन अपेक्षित था उस तरीके के निर्णय इसके द्वारा लिए गए हैं। और इसके पूर्व में भी जो है साक्षात्कार के स्तर पर अगर देखा जाए तो भी लोक सेवा आयोग के माध्यम से एक सुधार किया गया था कि साक्षात्कार पूर्व में जहां पर दो सौ अंकों का था उसे घटा करके अब 100 अंक कर दिया गया है। तो ये भी एक महत्वपूर्ण सुधार है, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी कुछ उतार चढ़ाव की संभावनाएं रहती हैं और व्यक्ति बहुत ही तथ्यात्मक रूप से यह निर्णय नहीं कर पाता है या ये पूर्वानुमान नहीं लगा पाता है कि हमें कितने मार्क्स मिलेंगे। यह इंटरव्यूअर और उस पैनल के ऊपर डिपेंड करता है कि आपकी पर्सनालिटी और आपकी प्रस्तुतिकरण, आपके हाव भाव उसको कितने समझ में आते हैं और ओवरऑल आपके व्यक्तित्व का परीक्षण करते हुए वो मार्क्स देता था। लेकिन जब पूर्णांक ही कम होंगे, 200 के बजाय 100 अंक, तो उस उतार चढ़ाव की संभावना कहीं ना कहीं कम होगी। तो आपके लिए ये महत्वपूर्ण है कि मुख्य परीक्षा में आपको फोकस करना है और अब मुख्य परीक्षा भी इस तरीके का बना दिया गया है कि इससे कई अनिश्चितताएं कम होंगी। इन अनिश्चितताओं को हम लोग यहाँ पे देखेंगे। एक तो स्केलिंग, स्केलिंग की एक समस्या थी और यह स्केलिंग की समस्या से निजात मिलेगा और सभी के लिए एक पाठ्यक्रम, सभी के लिए एक पाठ्यक्रम हो जाएगा, सभी के लिए एक पाठ्यक्रम हो जाएगा। इससे विज्ञान और मानविकी, विज्ञान और बनाम मानविकी, ये जो समस्या थी इससे भी निजात मिलने में आसानी होगी। जैसे स्केलिंग एक ऐसी व्यवस्था थी लोक सेवा आयोग की, उसके अपने फार्मूले थे, अपने सिस्टम थे जिसके माध्यम से इस तरीके के अप्लीकेबिलिटी होती थी इस रूल का। लेकिन बहुत सारे लोगों को ये नहीं पता होता था कि ये किस तरीके से रूल अप्लाई किया जा रहा है और किस तरीके से एक्चुअल मार्क और स्केल्ड मार्क में जो है डिफरेंस आता था कि एक ही विषय में दो लोगों में से एक का मार्क्स बढ़ जाता था और एक का घट जाता था। तो वो पूरी परीक्षा प्रणाली के आधार पर कुछ ऐसे सिस्टम थे, लेकिन बहुत लोगों को ये चीज़ें समझ में नहीं आई थी। तो ये कहीं ना कहीं व्यक्ति बहुत अच्छा भी पेपर करके आता था तो उसके सामने एक अनिश्चितताएं थी कि वो सही करके आया है और उसे वास्तव में मार्क्स जो मिलेंगे स्केल्ड होने के बाद वो कैसा होगा, वो घट भी सकता बढ़ सकता। तो ये कई तरीके की अनिश्चितताएं थी और कहीं ना कहीं जब अनिश्चितताएं किसी रास्ते पर ज़्यादा होती है तो व्यक्ति का कमिटमेंट कहीं ना कहीं कमज़ोर होता है, क्योंकि उसको ये लगता है कि हम अगर कर भी रहे हैं तो पता नहीं परिणाम में क्या होगा और किस तरीके के मार्क मिलेंगे, उसके बाद अंतिम चयन सूची में हमारा नाम होगा या नहीं होगा। लेकिन अब जिस तरीके से चेंजिंग किया जा रहा है वो स्केलिंग की समस्या को निश्चित तौर पर समाप्त कर देगा, क्योंकि जब सभी के लिए एक पाठ्यक्रम हो जाएगा तो सभी के सामने एक जैसी परिस्थितियां होंगी और यह स्केलिंग की जो समस्या से जो है लोगों को निजात मिल जाएगा। अब कोई भी व्यक्ति एक दूसरे के ऊपर ये आरोप नहीं लगा पाएगा कि आपका प्रश्न पत्र सिंपल था या आपके प्रश्न पत्र या आपके सब्जेक्ट में स्केलिंग से फ़ायदा हुआ है किसी वर्ष। और ये भी है कि ऐसा कोई विषय नहीं रहा जिसमें एक निश्चित प्रवृत्ति देखी गई हो कि हर वर्ष उसमें ही लोगों को फ़ायदे मिले हों। किसी वर्ष में किसी सब्जेक्ट के स्टूडेंट को, किसी वर्ष में किसी सब्जेक्ट के स्टूडेंट को फ़ायदे मिलते थे, तो ऐसी स्थिति में बहुत अनिश्चय होती थी और इन सारी अनिश्चितताओं को लोक सेवा आयोग के माध्यम से वैकल्पिक विषय को हटा करके समाप्त कर दिया गया है। तो यह निश्चित तौर पर जो परिवर्तन लाया गया है वो बहुत ही संभावनाएं और बहुत ही निश्चित व्यवस्था को एक जन्म देगा, जिससे किसी भी व्यक्ति के द्वारा तैयारी करके पूरी कमिटमेंट के साथ आगे बढ़ने और परीक्षा में अपनी दावेदारी को पेश करने का मौका मिलेगा। तो कुल मिलाकर के जो स्केलिंग की प्रॉब्लम थी ये समाप्त हो जाएगा और सभी के लिए एक पाठ्यक्रम इसके माध्यम से बन जाएगा। विज्ञान और मानविकी ये भी बहुत बड़ी समस्या होती थी। ऐसा नहीं कि इसमें सॉलिड मार्क्स मिलते हैं तो हमेशा से जो है वो 400 के प्रश्न पर, 400 के विषय में उसको 350 मिल जाते थे। उसमें भी कई बार अच्छे मार्क्स मिलते थे लेकिन स्केलिंग होकर के बहुत कम हो जाता था। तो उसके स्तर पे भी ये हमेशा समस्याएं होती थी कि गणित जैसे विषय हो गए या साइंस के सब्जेक्ट हो गए, तो हमने किया तो है 370 मार्क्स के दोनों पेपर में मिला करके 400 का विषय है, परंतु मिलता था जो है स्केलिंग के बाद वह मार्क्स बहुत कम हो जाते थे। तो लोगों को ये आपत्तियां भी होती थी। उसी तरीके से मानविकी विषय के जो है लोगों के स्तर पे ये समस्याएं होती थी कि हमारे सब्जेक्ट में सॉलिड मार्क्स नहीं मिलते हैं। अगर 10 मार्क्स के कोई प्रश्न है, 10 मार्क्स का कोई प्रश्न है तो उसमें कितना भी आपने अच्छा मार्क उत्तर लिखा हुआ है और बहुत ही संतुलित जवाब देने का प्रयास किया है, फिर भी आपको 10 में 10 तो नहीं मिल सकते। लेकिन गणित के क्वेश्चन में आपको 10 अगर सही है तो मिलेंगे 10। अभी बात और है कि वो भी कहीं ना कहीं जो है भाग्य और अनिश्चितता के कसौटी में चला जाता है। तो इस तरीके के अलग-अलग वर्गों के लिए अलग-अलग विषय समूह के स्टूडेंट की तरफ से आने वाले इस तरीके की अनिश्चितताओं से संबंधित जो समस्याएं थी, जो प्रश्न थे, वो कहीं ना कहीं अब समाप्त हो जाएंगे। और ये बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही अच्छा जो सुधार है जो लोक सेवा आयोग के स्तर से सिविल सेवा के लिए जो लिया गया है। तो कुल मिलाकर के जो है ये पाठ्यक्रम की समस्या ख-, ख़त्म हो जाएगी और साइंस और आर्ट की समस्या समाप्त हो जाएगी, स्केलिंग की प्रॉब्लम समाप्त हो जाएगी, लोगों का कमिटमेंट बढ़ेगा और रिजल्ट को लेकर के निश्चितताएं बढ़ेंगी और कहीं ना कहीं जो है व्यक्ति अपने परिणाम को लेकर के पहले से कुछ न कुछ पूर्वानुमान लगा सकता है और उसके नज़दीक में उसका रिजल्ट आएगा, परिणाम आएगा, यदि उसने जो है मूल्यांकन फैक्चुअल और ईमानदारी के साथ किया हुआ है। तो ये सारी बातें इसमें रही हैं। अब इसके स्थान पर दो पेपर और बढ़ा दिए जा रहे हैं।
फिफ्थ एंड सिक्स्थ। पहले से चार पेपर होते थे, अब जो है दो पेपर और बढ़ा दिए जा रहे हैं। अब इन पेपर्स में क्या-क्या जो है टॉपिक रखे जाएंगे ये भी महत्वपूर्ण है। तो इसमें उत्तर प्रदेश विशेषांक पर चर्चा बल दिया गया है और इसमें उत्तर प्रदेश से संबंधित विषयों की जानकारी पर बल दिया जा रहा है और यह कहीं ना कहीं एक क्षेत्रीय जानकारी और क्षेत्रीय कनेक्टिविटी की पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण है, क्योंकि कोई भी लोक सेवक अगर किसी क्षेत्र में प्रशासन करने जा रहा है तो वहाँ की समस्याएं क्या हैं, वहाँ की भौगोलिक संरचनाएं क्या हैं और अलग-अलग क्षेत्रों की विशेषताएं क्या हैं, वो आर्थिक क्षेत्रों में किस सेक्टर में उसकी प्रभाविकता है, कैसी प्रधानता है, वो औद्योगिक क्षेत्र है या कृषि क्षेत्र है, इन सारी चीज़ों पर बल दिया गया है। और पहली बार ऐसा होगा कि जब बहुत फोकस्ड हो करके दो प्रश्न पत्रों के माध्यम से इसको पढ़ने का मौका मिलेगा। तो इसमें उत्तर प्रदेश के अंतर्गत जो दो पेपर रखे गए हैं, इनमें जो टॉपिक रखे जाने हैं वो इस तरीके के हैं। भौगोलिक संरचना, राजनीतिक ढांचा, राजनीतिक ढांचा, सामाजिक समस्याएं, इसके बाद कृषि, कृषि हो गया। इसमें जैसे इसका महत्व क्या है, इसकी समस्याएं क्या हैं, इसमें सुधार क्या होने चाहिए, ये सब जो है महत्वपूर्ण टॉपिक, टॉपिक हैं जो है। बुंदेलखंड, बुंदेलखंड एक ऐसा क्षेत्र है जो आर्थिक रूप से पीछे है अन्य आर्थिक क्षेत्रों की तुलना में। हालांकि इस क्षेत्र में जो भी संसाधन उपलब्ध है उन संसाधनों को विकसित करना और उन संसाधनों के अनुप्रयोग को सुनिश्चित करते हुए उस क्षेत्र के लोगों में रोजगार और आय की संभावनाओं को पैदा करना, ये एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। तो इन सभी टॉपिक को इसमें फोकस करके रखा गया है, जिससे कि लोक सेवक या उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के माध्यम से आयोजित होने वाले परीक्षाओं के माध्यम से चयन किए जा, जाने वाले अभ्यर्थियों में उत्तर प्रदेश की एक बेहतर समझ पैदा हो सके, क्योंकि जहां पर वो प्रशासन कर रहे हैं अगर वहां की अच्छी से जानकारी नहीं होगी तो उन्हीं लोगों के लिए बेहतर ढंग से प्रशासन किया जाना कठिन होगा। इसीलिए परीक्षा होने के बाद ये होता है कि अभ्यर्थियों को ट्रेनिंग के दौरान दौरा कराया जाता है, अलग अलग जनपदों से होते हुए, संघ लोक सेवा आयोग में अलग अलग स्टेट से होते हुए। इसका दौरा इसीलिए कराया जाता है कि कम से कम जिस क्षेत्र में जाना है सर्विस करने के लिए उस क्षेत्र के बारे में एक जानकारी हो सके, उनकी विशिष्टताएं जो हैं उनसे जो है परिचित हो सकें। तो ये कुछ महत्वपूर्ण जो है व्यवस्थाएं हैं और ये आगे आपको जो है लोक सेवा आयोग की परीक्षा में देखने को मिलेगा। लोक सेवा आयोग के स्तर पर और लोगों की मांग के फलस्वरूप जो गतिमान व्यवस्थाएं थी, जो प्रपोजल की गतिशीलता थी, जो उसकी दिशा थी, उसके आधार पर टीम के स्तर पर एक स्टडी मटेरियल बनाया गया है जो इन दोनों ही पेपर्स से संबंधित होगा और उसे पढ़ने के लिए, उसे तैयार करने के लिए वो महत्वपूर्ण होगा। तो वह विशेषांक जो है उत्तर प्रदेश स्पेशल के रूप में है और वह ग्रुप के माध्यम से और लिंक के माध्यम से आप लोगों तक जो पहुंचाया जाएगा कि अगर अभी से उसको देखेंगे तो उसमें एक ऐसा इंटरकनेक्टेड अप्रोच डेवलप किया गया है कि इससे मुख्य परीक्षा के इन दोनों प्रश्न पत्रों में पूछे जाने वाले सवालों को हल करने में आपको मदद मिलेगी। और अप्रोच उसमें ऐसा है कि किसी टॉपिक को आप पढ़ रहे हैं, उस टॉपिक के से संबंधित जो भी आगे और पीछे की कहानी, घटनाएं, पक्ष और पहलू हैं, उन सभी को जो है इंटरकनेक्टेड करके आप पढ़ेंगे, देखेंगे। इससे क्या होगा कि आपकी एक जो है होलिस्टिक जो अप्रोच डेवलप होगा, पूरे टॉपिक को एक दूसरे से जोड़ करके समझने में और उससे संबंधित प्रश्नों को हल करने में आपको मदद मिलेगा। तो कुल मिलाकर के ये जो स्टडी मटेरियल है इन दोनों पेपर्स पर आधारित उत्तर प्रदेश विशेषांक के रूप में, उसमें इंटरकनेक्टेड कॉन्सेप्चुअल थ्योरेटिकल अप्रोच को अपनाया गया है, जिससे किसी भी विषय में जैसे भौगोलिक संरचना है तो आप भौगोलिक संरचना में क्या क्या चीज़ें आप पढ़ेंगे, इससे संबंधित लेक्चर भी इस वक्त बन रहे हैं और अपलोड किए जा रहे हैं जो आपको आगे मिलेंगे, जिससे उत्तर प्रदेश को तैयारी करने में भी जो आपको मदद मिलेगी। तो उम्मीद करते हैं कि जो लोक सेवा आयोग का प्रपोजल था और कैबिनेट के द्वारा अप्रूव किया गया है, यह परिवर्तन सभी लोगों के लिए एक रूपता, सभी लोगों के लिए निश्चितता और लक्ष्य के प्रति समर्पण के भाव को विकसित करेगा तथा सभी के साथ न्याय की व्यवस्था स्थापित करने में जो है मदद करेगा। आप सभी लोगों को जो भी समय बचा हुआ है उस समय में अपने पाठ्यक्रम का बेहतर ढंग से तैयारी करना चाहिए। इससे संबंधित क्या Strategy होना चाहिए, इसके पूर्व में भी जो है वीडियो लेक्चर बनाए गए थे जो आप लोगों तक पहुंचाए गए हैं और उसी पर ज़मीनी स्तर पर काम करने की आवश्यकता है। और आपको खुद ये सोचना है कि जो चीज़ें हम पढ़ रहे हैं उस चीज़ों की समझदारी हमारे स्तर पर हो रही है, किसी को दिखाने, किसी को बताने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जब आप इस स्तर पर हैं तो यह आपकी एक जिम्मेदारी है।
और ये लोक सेवा आयोग भी इसी की जो अपेक्षा करता है कि आप में कम से कम एटलीस्ट इतनी समझदारी तो है ही कि जो चीज़ें पाठ्यक्रम के रूप में दी गई हैं उस पाठ्यक्रम का बेहतर ढंग से आप तैयारी करेंगे, क्योंकि तैयारी करने में, समय का प्रबंधन करने में, सही तरीके से उत्तर का लेखन करने में भी जो है कहीं ना कहीं एक डिसिप्लिन दिखाई पड़ता है। तो आज के इस संक्षिप्त लेक्चर में बस इतना ही, और आगे परीक्षा के लिए जो है शुभकामनाएं आप सभी लोगों को। उम्मीद करते हैं कि आप लोग निर्देशित व्यवस्था के अंतर्गत जो है अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए ध्यान केंद्रित होकर के अपने पाठ्यक्रम की तैयारी करेंगे, जिससे आने वाली परीक्षाओं में आपकी दावेदारी मजबूत हो सके। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही, अगले लेक्चर में कुछ नई जानकारी के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।